राइबिरेली के मेरे प्यारे बहेनों भायों, नमस्ते, आशा है कि आप सभी लोग स्वास्थ होंगे, आने वाली तेज तारिक को आपकी पांचों विधान सबाव में वोट दाले जाएंगे, यह चुनाव आपके लिए बहुत ही महतुपूर्ण चुनाव है, क्यूंकि आपने पांच साल ऐसे सरकार देखी, जिसने आपके बीच अलगाव पैदा करने के अलावा कुछ काम नहीं किया। मेरे किसान भाई बहन इतनी महेन से देश के लिए अन उगाते हैं, इन पांच सालों में आपको ना तो फस्तो का दाम मिला, ना खाद मिली और ना ही सिचाई की सुविदाएं। आपके उपर कर्ज कबोज है और आवारपशू आपकी फस्तो बर्बाद कर देते हैं। ठीक यहीं हाल नोजवानों का है। नोजवान अपने आने वाले कल के लिए महेनत से पढ़ाई करते हैं। नोकरी की तयारी करते हैं। लेकिन भाजपा सरकार ने आपको घार बिता दिया। सरकारी नोकरियों के बारा लाग पद खाली पड़े हैं। लेकिन आपको नोकरिया नहीं दी गई है। पेत्रोल, डीजल, रसोई गैस, सरसो तेल के दाम इतने बढ़ गए हैं। कि आम लोगों के घर चलाना मुश्किल हो गया है। मेरी बहने पाए पाए जोड़कर अपना घर परिवार चलाती हैं। लेकिन महंगाई ने उनका जीवन दुबर कर दिया। भेनों, भायों आपने हाल में ही कोरोना का कथिन समय देखा है। एक तरफ आपको ओक्सीजन, दवाईयां और अस्पताल में बेद नहीं मिले। अपने प्रियजनों को खोया है। जिन के लिए वही एक मात्र सहारा थे। दुसरी तरफ लोकडाउन में आपके काम दंदे बंड हो गए। आप सबने मीलो पैदल साफर करने की पीरा खुद जेली है। मगर मोदी योगी सरकार ने एक गयर जिम्यदार सरकार का परिचय देते हुए आप सब की तकलीफों के बवजूद मूँ मोडे रखा और आखे बंद रखी। इतना ही नहीं लोकडाउन में आप लोगों की प्रती उनका व्यवहर ठीक वहीं था। सरकार ने आपको कोई राहत नहीं दी। आपने देखा होगा कि सरकार ने आपका बोज हलका करने की बजए आपकी महनच से बनाए गई सरकारी कामपनियों को कोड़े के दाम अपने चहेतों को बेज दिया। लिहाजा बेरोजगारी काफी बढ़ गई है। हम आपके क्षेतर के लिए कहीं विकास योजनाएं लेकर आये थे। लेकिन मोदी योगी सरकार ने उन सबी पर रोक लगा दी। राइबरेली के साथ सोतेला व्यवहार किया गया है। आपने कांगरिस की राजनीटी देखी है। कांगरिस की राजनीटी सेवा की और आपको अधिखार देने की है। हमने मनरेगा जैसे कानून बना कर आपको रोजगार का अधिखार दिया। जिसे आप अपने जीवन बहेतर बना सके। लेकिन अफसूस की बात है कि ऐसे संकत के समय नरेगा का बाज़त बढ़ाने के बज़ाए कम कर लिया गिया। कांग्रेस ने लोकडाउन के दोरां भी सेवा की राजनीती की। आप गहरों से दूर फसे थे आपको घर पोचाया। जितनी भी आपकी मदद हो सकती थी हमने पूरा प्रयास किया। सेवा और अधिकारों की राजनीती के रास्ते पर चलते हुए ही। उतर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी एक नए राजनीती का विजन लेकर आए है। इसमें युवाओ को रोजगार, महिलाओ को अधिकार, किसान बहनों भायों को सुविदाय देने का और आम जनों को महंगाय से निजात दिलाने की योजनत है। हमने महिलाओ के लिए शक्ती विधान, युवाओ के लिए भरती विधान और उतर प्रदेश के विकास के लिए उन्नत्ती विधान तयार किया है। मुझे कुशी है कि प्रियांका ने इस बार 40% महिलाओ को दिये हैं। उतर प्रदेश में पीछले पांच सालों में हमारे कर्यकर्ताओं ने बहुत महनत की है। जनता के हक की लराई लड़ते लड़ते हमारे अथारा हजार कर्यकर्ता जेल भेजे गए। बहनों और भायों, मैं अपने आपको आपके परिवार का एक अतूत हिस्सा मानती हूँ। हम आपके जीवन को बहेतर बनाने वाली राजनीती के प्रती समर्पित है। हम आपको ऐसा ही धायक देना चाहते हैं। जो दिन रात आपके लिए काम करें और आपको मजबूत बनाने वाली युजनाय बनाए। इन चुनाओं में कांग्रेस पार्टी के हातों को मजबूत कीजिए और अपने बविश्य को बैतर बनाने वाली राजनीती चुनिए। राइबरेली के हमारे सभी उमिद्वारों को भरे मतों से जिताएए। जय हिंद।